सर जो तेरा चकराए या दिल डूबा जाए, दिल है मुश्किल जीना यहाँ।
नाम है इनका बदरुद्दीन जमालुद्दीन काजी, लेकिन बने ये हिंदी सिनेमा के लेजेंडरी कॉमेडियन Johnny Walker.
तेल मालिश चंपे।
इनका जन्म ग्यारह नवंबर सन उन्नीस सौ छब्बीस को इंदौर में हुआ। Johnny Walker हिंदी सिनेमा के वो लेजेंडरी अभिनेता थे जिनके लिए फिल्मों में इनकी गानों की आवाज़ बने लेजेंडरी सिंगर मोहम्मद रफ़ी
ये दुनिया गोल है, ऊपर से खोल है,
और इनके गानों के म्यूजिक कंपोजर रहे legendary music director O P Nayyar.
जरा हट के जरा बच के, ये है बॉम्बे मेरी जान।
और ये भारतीय सिनेमा के वो पहले कॉमेडियन थे जिनके लिए फिल्मों में खास तौर पे गाने रखे जाते थे।
कोई उल्फत की नजर जरा फेर दे।
ये बात भी गौर करने लायक है, फिल्म मेकर और एक्टर गुरुदत्त अपनी फिल्म की स्क्रिप्ट चेंज कर देते थे जब Johnny Walker गुरुदत्त की फिल्म में काम किया करते।
मेरा यार बना है दूल्हा और फूल खिले हैं दिल के।
लेकिन इतनी बड़ी कामयाबी Johnny Walker को विरासत में नहीं मिली थी, बल्कि इस कामयाबी को हासिल करने के लिए इन्होंने बेहद संघर्ष किया। Johnny Walker ने अपने शुरुआती दिनों में अंडे बेचे, ब्रेड बेचे और बाद में मुंबई में बस कंडक्टर की नौकरी भी की। हमेशा मस्त मौला Johnny Walker अपनी बस में सफ़र करने वाले पैसेंजर को कॉमेडी करके खूब हंसाया करते। हुआ यूं कि एक दिन लेजेंडरी एक्टर बलराज साहनी इनकी बस में सफ़र कर रहे थे और तभी इनका ध्यान Johnny Walker पे गया और बलराज साहनी इनके इस मस्त मौला नायाब अंदाज को देखकर बेहद मुतासिर हुए। और तब बलराज साहनी ने बदरुद्दीन से कहा कि क्या तुम एक्टिंग करना चाहोगे, तो इस पे बदरुद्दीन ने हाँ कर दिया। और तब बलराज साहनी ने इनसे कहा कि तुम जाओ और गुरुदत्त से मिलो, क्योंकि गुरुदत्त को तुम्हारी तरह ही एक एक्टर की ज़रूरत है।
तबीयत मचल मचल गई।
और जब बदरुद्दीन गुरुदत्त से मिले तो गुरुदत्त ने इनसे कहा कि तुम मुझे एक शराबी का किरदार निभा के दिखाओ। और फिर इन्होंने शराबी का किरदार कुछ इस कदर निभाया कि गुरुदत्त ने अपनी favourite Scotch whisky Johnny Walker पे इनका नाम बदरुद्दीन से Johnny Walker रख दिया।
तेल मेरा है मुस्की, गंज रहे ना खुशकी।
और फिर तो गुरुदत्त और Johnny Walker की जोड़ी खूब जमी। ये दोनों लेजेंडरी एक्टर एक साथ कई फिल्मों में एक साथ अपने एक्टिंग का जौहर बिखेरते एक साथ नजर आए।
उसने जो देखा तो हसरत निकल गई, सुन प्यारे।
यूं तो Johnny Walker गुरुदत्त की लगभग हर एक फिल्म में लगभग नजर आ ही जाते थे, जैसे Baazi, Aar Paar, Taxi Driver, Mister and Missus fifty five, C I D और प्यासा। Johnny Walker गुरुदत्त को अपना गुरु, अपना मेंटोर मानते थे, लेकिन गुरुदत्त की अचानक मौत से Johnny Walker को एक बहुत बड़ा झटका लगा। गुरुदत्त की असमय मौत से Johnny Walker पूरी तरह टूट गए।
और गुरुदत्त जी मुझे इतना चाहते थे, वो पहले ही से मेरे बारे में सोचने लग जाते थे भाई कि जॉनी का इसमें कौन सा रोल होगा।
और तब ट्रेजेडी किंग दिलीप कुमार ने इन्हें बहुत सहारा दिया। उस ज़माने में ट्रेजेडी किंग दिलीप कुमार और एवरग्रीन देव आनंद साहब की बहुत सी फिल्मों में ये नजर आए।
अरे जो बचाए माल उसको जूतियों का हार दे।
कॉमेडी ही नहीं बल्कि Johnny Walker ने ऋषिकेश मुखर्जी की फिल्म आनंद में एक ऐसा जज्बाती किरदार निभाया था कि सबने एक बार फिर इनके अदाकारी का लोहा माना।
यहीं यहीं मिलूंगा जयचंद, इतनी जल्दी पर्दा नहीं गिरने दूंगा, इतनी जल्दी पर्दा नहीं गिरने दूंगा।
एक लंबे अरसे बाद कमल हसन की फिल्म चाची चार सौ बीस में Johnny Walker ने एक शराबी मेकअप आर्टिस्ट की भूमिका निभाई थी।
शाम होने से पहले घर पे वापस आ जाना, वरना पोल खुल जाएगी और तुम्हारी नकली नाक तुम्हारे हाथ में आ जाएगी।
लेकिन उनतीस जुलाई सन दो हज़ार तीन का दिन वो तारीख बन के आया जब फिल्म इंडस्ट्री के इस महान कॉमेडियन ने हमेशा के लिए इस दुनिया से रुखसत ली। वाकई Johnny Walker ने अपने निराले अंदाज से सबको हंसाया। भारतीय सिनेमा में कॉमेडी के इस बेताज बादशाह Johnny Walker को इनके योगदान के लिए हमेशा याद किया जाएगा।